मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। देखन बाग कुंवर दो आए, बै किशोर सब भांति सुहाए। श्याम गौर किम कहो बखानी, गिरा अनयन नैन बिनु बानी। सुनि हरषि सब सखी सयानी, सियहि देवत कंठा जानी। एक कहें नप सुत ते आली, सुने जे मुनि संग आए काली। जिन निज रूप मोहनी डारी, कीने स्ववश नगर नर नारी। बरनत छवि जह तह सब लोगु, अवस देखिए देखन जोगु। तासु बचन अति सहस यही सुहाने, दरस लागे लो चन अकुलाने।
Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और इतनी ज़्यादा ठंड हो रही है ना आज कि पहले दिन पता चला है कि बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है और इतना मतलब पूरे दिन आज खुला नहीं है। और अभी मेरे ब्लॉग की शुरुआत हो रही है शाम से, मतलब सुबह से इतनी ठंड है ना <laughs> कि बहुत ज़्यादा ठंड है और हमें तो काम करना पड़ता है। और बाकी पता है जैसे जो काम नहीं करते हैं वो अपना ठंड में बैठे रहो अंदर रजाई में, रजाई कंबल लेके। और आप सभी के यहाँ कैसी ठंड हो रही है मुझे कमेंट करके बताना, क्योंकि यहाँ तो हमारे यहाँ तो बिल्कुल भी धूप नहीं निकली है आज पूरा दिन। और आज तो कपड़े भी नहीं सूखे हैं, <laughs> बहुत ज़्यादा गीले गीले कपड़े हो रहे हैं। और आप लोगों ने देखा मेरे पापा जी जो है सुबह को साढ़े पाँच बजे पाँच बजे उठ के ना रामायण शुरू कर देते हैं, रामायण पढ़ते हैं।
तो मैंने थोड़ी सी क्लिप ले ली उनकी, क्योंकि रात को ही ना पापा ने मतलब पूछ लिया था प्रिया वगैरह से कि तुम लोगों को कोई परेशानी तो नहीं होगी, सुबह सुबह मैं रामायण पढ़ता हूँ। तो ये है ना कि जब वो अपना नियम बना रखा है उन्होंने तो अच्छी ही बात है, क्योंकि पापा जी पढ़ते हैं, मम्मी अपना सुन लेती हैं सुबह सुबह उठ के, क्योंकि फिर तो इतना टाइम नहीं हो पाता। और फिर पता है बाद में फिर जैसे चाय वाय पीने के बाद, नहाने के बाद, उसके बाद पढ़ते हैं वो हनुमान चालीसा वगैरह जो भी पूजा करते होंगे। लेकिन सुबह सुबह उठ के <clears throat> क्योंकि आजकल ठंड हो रही है तो जल्दी पता है नहाया नहीं जाता, तो इस वजह से उन्होंने जो नियम बना हुआ है जैसे ख़त्म हो जाती है तो वो फिर से शुरू कर देते हैं। तो मुझे बहुत अच्छा लगा सुबह सुबह उठ के, बड़ी शांति सी मिली <laughs> क्योंकि मैं भी जल्दी उठ जाती हूँ और जल्दी उठने के बाद ना फिर मैं लेटी रहती हूँ वैसे, लेकिन आज मैं भी बैठी रही, रामायण सुनी मैंने पापा जी की <laughs> और बहुत अच्छा लगा। बहुत मतलब इस तरीके के पूजा पाठ अपना करते रहते हैं, तो मैंने सोचा थोड़ी सी आप लोगों को भी सुनाई जाए। और मैं लग चुकी हूँ अपने काम में, जो कि मैंने आलू बॉयल कर लिए हैं और अब उनको ठंडा करने के बाद छील लूँगी। और बाकी मैंने आटा लगा लिया है, मैंने आटा लगा लेती हूँ, मैं हमेशा इसी परात में लगा लेती हूँ, तो उसी में ना ये जो आलू हैं इनकी पिट्ठी तैयार हो जाती है। और उसके बाद में मैं कर लूँगी कद्दूकस, क्योंकि आजकल के जो आलू आ रहे हैं ना थोड़े टाइट टाइट से हो जाते हैं। अभी रख मतलब जब गर्म रहते हैं ना उस समय तो बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन जैसे ही उनको रख देते हैं ना तो थोड़े टाइट हो जाते हैं। तो इस वजह से ना मैं कद्दूकस कर लूँगी इनको, जो कि कद्दूकस करके पिट्ठी हमारी बहुत अच्छे से बनेगी। उसके बाद मैं सभी मसाले ऐड कर दूँगी, जैसे कि धनिया पाउडर, लाल मिर्ची और नमक, और एक चम्मच डालती हूँ मैं हमेशा अचार वाला मसाला, जो कि अचार वाले मसाले से ना बहुत अच्छी पिट्ठी तैयार होती है हमारी। और थोड़ी सी अजवाइन भी डाल देती हूँ इसमें। और ये इन सभी को, और मैंने धनिया पत्ती भी कट करके रखी हुई है तो वो भी ऐड कर दूँगी मैं इसमें। और आलू के पराठे सर्दियों में बहुत ही अच्छे लगते हैं। और आज मंडे है तो मंडे की वजह से मैं मंडे को ना कुछ ना कुछ ऐसे ही बनाती हूँ, जैसे कि पराठे हों या सब्जी पराठे हों, तो वो बना रही हूँ। और अभी आगे मैं कुछ और भी बनाने वाली हूँ, तो मैं बनाने वाली हूँ मूंग की दाल की जो पकौड़ी होती है ना वो बनाऊँगी। तो उसके लिए मैंने दाल को भिगो के रखा था और उसको मैं पीस लूँगी। और आज के दिन ना हमारे यहाँ, जैसे आज के दिन ही नहीं कभी भी बना लो, पूरे पूस में हमारे यहाँ पकौड़ी बनती हैं पूजा के लिए, तो वो पूजा के लिए तो मैंने बना दी हैं पहले ही, और ये अब बना रही हूँ मैं।
जैसे आलू की जो पकौड़ी होती हैं, तो ये मूंग दाल वाली पकौड़ी हैं जो कि बहुत अच्छी लगती हैं। मूंग दाल मूंग दाल को थोड़ा सा मैंने फेंट लिया है और अब डाल दूँगी इसमें मसाले। तो मसाले में वही मसाले हैं जैसे कि लाल मिर्ची, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डा, डाला है कलर के लिए, तो धनिया पाउडर और नमक भी ऐड कर लिया है मैंने। नमक जो है मैंने बाद में ऐड किया था इसमें, जो कि उस समय मैं भूल गई थी फिर, लेकिन मुझे याद आ गया जैसे ही मोबाइल बंद हुआ ना तब याद आ गया। और इसमें थोड़ी सी अजवाइन और उसके बाद में ये बारीक बारीक आलू कट कर रखे हैं मैंने, तो इनको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और पराठे तो बनेंगे ही, थोड़े थोड़े ना ये ले लेंगे क्योंकि वो पूजा के लिए निकाली थी ना इसमें से पकौड़ी, तो मैंने कहा चलो दो दो चार चार पकौड़ी सबको आ जाएंगी और ये बना लेती हूँ मैं, क्योंकि मूंग दाल भी थोड़ी सी ज़्यादा हो गई थी पूजा के लिए निकालने के बाद में, वो जो बच गई थी मैंने कहा इसकी पकौड़ी बना लूँगी। तो देखिए इनकी अब मैं पकौड़ी बना रही हूँ अच्छे से मिक्स करने के बाद में, और इसकी पकौड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। और ये मैं सेक लूँगी, जो कि मेरा ऑयल जो है गर्म हो चुका था। और मेरा पता है मैं मोबाइल बंद किया हुआ था, लेकिन मैं सोच रही थी, मैंने कहा वीडियो चल रही है, फिर मैंने देखा तो वीडियो बंद थी, तो फिर इस वजह से मैंने पहले जो डाली ना वो पता ही नहीं चली <laughs> कब बना ली। तो और ये पकौड़ियाँ ना बहुत अच्छी लगती हैं, मूंग की दाल वाली का ना टेस्ट ही एकदम अलग होता है। और इसमें क्या है, हम बड़े बड़े आलू नहीं डाल सकते, इसमें छोटे छोटे आलू कट करके डालते हैं। हरी मिर्ची भी डाल लो, धनिया पत्ती तो डाली है ही मैंने, हरी मिर्ची नहीं डाली, तो इसमें हरी मिर्ची भी डाल सकते हो तो, और बहुत टेस्टी लगती हैं। और ये वाली पकौड़ी ना वैसे भी बना लेते हैं, बिना आलूओं के भी बना लेते हैं, लेकिन मुझे आलू वाली पसंद है। और इनको मीडियम गैस पे उलटते पुलटते इनको मैं सेक लूँगी और ये सेक के तैयार हो चुकी हैं। बहुत टेस्टी सी मूंग की दाल की पकौड़ियाँ। आप सब भी आ जाइए पकौड़ी खाने के लिए। हमारा खाना पीना सब कुछ हो चुका है, तो चलिए फिर इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूंगी। I hope मेरा छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और जो न्यू चैनल पे आ रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा, लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।